संतोष जी बताइए, दो टॉपिक आपकी तरफ से कौन सी हैं?
यस, फर्स्ट ऑफ ऑल नमस्कार एंड गुड आफ्टरनून। सो मेरा पहला स्टॉक रहेगा United Spirits. इस कमजोर बाजार में भी अच्छे स्ट्रेंथ शो कर रहा है। कल भी इस, इसमें पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला था। आज भी आप देखो तो एक अच्छा मोमेंटम है। एक फ्लैग फॉर्मेशन का ब्रेकआउट दे रहा है स्टॉक। मुझे लगता है मार्केट थोड़ा भी सपोर्टिव रहा तो ये स्टॉक यहाँ से आउट परफॉर्म कर सकता है। करंट लेवल पर खरीदारी करना चाहिए, स्टॉप लॉस मेंटेन करना चाहिए। आपको 1405 का टारगेट रहेगा, 1460 का। दूसरा स्टॉक mgl है। हालांकि जब मैंने शेयर किया था तो भाव ऊपर थे, अभी नीचे आ गया, तो मैं थोड़ा सा लेवल रिवाइज करूंगा। mgl की भी बात करें तो इसका स्ट्रक्चर काफी अच्छा है, ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज को रिस्पेक्ट कर रहा है। अभी थोड़ा सा स्लिप हुआ है स्टॉक, तो आप करंट लेवल पर भी खरीदारी कर सकते हैं। अभी करीबन अठारह सौ रुपए के आसपास का भाव चल रहा है। आपको स्टॉप लॉस मेंटेन करना रहेगा सत्रह सौ नब्बे रुपए का। अगर यहाँ से बाउंस बैक आता है तो जो टारगेट रहेगा ऊपर में अठारह सौ साठ रुपए का रहेगा।
ओके, तो Mahanagar Gas लिमिटेड और United Spirits दो टॉपिक आपकी तरफ से आ गए हैं। 1460 के टारगेट के लिए United Spirits खरीदना है और mgl खरीदना है 1860 के टारगेट के लिए। आप बताइए सुमित जी, आपकी दो टॉपिक कौन सी होंगी? सुमित जी अनम्यूट कीजिएगा ऑडियो को।
सॉरी, देखिए, पहले एक मैं फॉलोअप लेना चाहूंगा। कल के क्लोजिंग सेशन में हमने Cera Sanitaryware को रिकमेंड किया था एट द levels of 9300। आज स्टॉक ने अपना हाई बनाया, गैप अप दिया था 10,200। जब हमारा टारगेट है अभी भी थोड़ा दूर है 10,650। तो इस मार्केट में सबसे बेस्ट रहता है कि आप अपना एक ट्रेलिंग एसएल के साथ खड़े रहें। तो यहाँ पे अगर किसी ने भी एंट्री ली हुई है तो 9300 जो एंट्री लेवल था अब उसे as a trailing stop loss की तरह आप मेंटेन करें। Otherwise best is to book position. यहाँ पे पार्शियली भी आप बुक कर सकते हैं। आपको एक ही दिन में यहाँ पे 10% का रिटर्न ऑलरेडी मिल चुका है। तो जो पहला कॉल आज रहेगा वो कॉल फ्रेश भी किसी को बाइंग करना है या फिर एक फॉलोअप कॉल भी आप बोल सकते हैं। करीबन 10 सेशन पहले सिंजीन इंटरनेशनल को हमने रिकमेंड किया था, 820 पे बाइंग थी, आज <clears throat> सॉरी 770 पे हमारा बाइंग लेवल था। आज के सेशन में स्टॉक अभी 820 पे चल रहा है, लेकिन अभी भी देखिए आप पिछले 3 से 4 दिन का जो सेशन है वो काफी प्रॉमिसिंग है। तो हमें लग रहा है कि किसी को फ्रेश बाइंग करनी है वो भी कर सकते हैं, और जिनके पास ऑलरेडी होल्डिंग है यहाँ पे आप एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस की तरह मेंटेन कीजिए। तो फ्रेश कॉल के लिए 770 का स्टॉप लॉस रहेगा और 926 हमारा स्टॉप लॉस रहेगा, टारगेट रहेगा। जो दूसरा स्टॉक है वो है त्रिवेणी टर्बाइन। देखिए पिछले 15 सेशंस का एक ब्रेकआउट दिया है। आज के सेशन में जो गैप अप मिला था उसे सस्टेन कर रहे हैं and almost trading near to the day high. So 630 current market price है, 580 का स्टॉप लॉस लगा के बाई कीजिए।
710 और 740 ये दो हमारे टारगेट रहेंगे।
और आज देखिए graphite india के स्टॉक में अच्छा एक्शन देखने को मिल रहा है। फिलहाल स्टॉक अगर देखें तो साढ़े चार परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी हम graphite india में इस वक्त देख पा रहे हैं। इसके अलावा अगर हम पिछले छः महीने में रैली देखें तो हालाँकि दबाव में रहा है ये स्टॉक, लेकिन आज जो है वो इस वक्त पॉजिटिव मोमेंटम देता हुआ। तो आज अभी थोड़ी देर पहले तक साढ़े चार परसेंट की तेजी हम देख पा रहे थे graphite india में। इसके साथ एक और स्टॉक को सुमित जी मैं जोड़ना चाहूंगा, एल्कॉन इंजीनियरिंग, यहाँ पे भी लगभग सवा तीन परसेंट से ज्यादा की तेजी नजर आ रही है। तो एल्कॉन इंजीनियरिंग और graphite india पर राय दीजिए। graphite india पे सबसे पहले।
प्रशांत जी, सबसे पहले तो एक ही चीज इसमें देखनी चाहिए कि स्टॉक जो है वो काफी टाइम से डाउनफॉल में है, अपने मेजर तीनों जो मूविंग एवरेजेस हैं उसके नीचे ही ट्रेड कर रहा है। बल्कि अगर मैंने एक वीकली चार्ट जब ड्रॉ किया हुआ है तो 520 का जो था एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था जो कल भी ब्रेक हुआ था। तो आज का जो सेशन है वो जस्ट एक फॉलोअप सेशन आप बोल सकते हैं कि जो एक गैप अप मिला था, लेकिन गैप अप भी आप देखेंगे तो 520 को सस्टेन नहीं कर पाया है। तो अगर यहाँ पे एक सजेशन रहेगा कि फिलहाल बाइंग पोजीशन को अवॉइड करें। यहाँ पे अगर मुझे फ्रेश पोजीशन बनानी भी होगी तो मैं करीबन 530 का वेट करूंगा। अगर 530 क्रॉस हो रहा है और क्लोजिंग बेसिस पे रहेगा तो ही, बल्कि जिनके पास ऑलरेडी पोजीशन है यहाँ पे आप सेल ऑन राइस का भी यूज कर सकते हैं। तो जैसे कि हमारी बात हुई कि 530 के अबोव ही। दूसरा आपने स्टॉक डिस्कस किया था, देखिए एल्कॉन इंजीनियरिंग, एल्कॉन इंजीनियरिंग ने देखिए काफी अच्छा रैली भी दिया था, 2 से 3 बार बॉटम बनाया था 480 का। उसके बाद स्टॉक ने एक रैली दिखाई 700 तक की, उसके बाद एक प्रॉफिट बुकिंग आया हुआ है, लेकिन ये अपने पिछले एक रेजिस्टेंस को <clears throat> अब सपोर्ट की तरह यूज कर रहा है 580। तो कल का जो लो है वो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा। So 565 will be acting as a trailing stop loss. अगर 565 ब्रेक कर रहा है तो फिर यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग की सलाह रहेगी। न्यू पोजीशंस को फिलहाल यहाँ पे अवॉइड कीजिए।
तो दोनों ही स्टॉक पर एक अहम रणनीति सुमित जी की तरफ से आती हुई। इस बीच TVS motors के नतीजे आते हुए तो फटाफट से आपको तमाम नंबर्स बता देते हैं। कंसो आय में लगभग 15% का इजाफा देखने को मिला है, 10,407 करोड़ ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो है वो आय पहुंची है। अगर मुनाफे के फ्रंट की बात करें तो मुनाफा छह फीसदी से ज्यादा बढ़कर चार सौ इकसठ करोड़ पहुंचा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। इसके अलावा एबिटा बीस दशमलव छह फीसदी बढ़कर चौदह सौ पैंसठ करोड़ तक पहुंचा है। तो एक बार फिर आपको इन नतीजों की बड़ी बातें बता दें। कंसो आय लगभग पंद्रह फीसदी का इजाफा यहां पर देखने को मिला है, दस हजार चार सौ सात करोड़ पहुंची है। मुनाफा जो है वो छह प्रतिशत से ज्यादा बढ़कर चार सौ इकसठ करोड़ पहुंचा है। एबिटा में भी लगभग साढ़े बीस परसेंट का उछाल नजर आया है, चौदह सौ पैंसठ करोड़ ये बढ़कर पहुंची है। तो ये है TVS motors के नतीजे।
स्टॉक में कोई खास एक्शन इस वक्त नजर नहीं आता हुआ। चलिए अब बढ़ में जरा फार्मा काउंटर्स पर भी एक बार नजर डाल लेते हैं। आप देखिए gsk pharma इस वक्त लगभग सवा दो परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी। ग्लेनमार्क का फार्मा के बारे में आस्था जी ने राय दी थी, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं दो परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी नज़र आ रही है। इसके अलावा Zydus life, Cipla, doctor Reddy's lab, Divi's lab, Lupin जैसे stocks में भी आज तेजी का मोमेंटम बना है। सुमित जी, जरा फार्मा शेयरों में कुछ पसंद आ रहा हो तो बताएं।
जी देखिए, बिल्कुल यहाँ पे देखिए काफी अच्छा एक <clears throat> फॉर्मेशन बना हुआ है। आप सभी फार्मा stocks लीजिए, आपने अभी ग्लैक्सो की बात की तो ग्लैक्सो का देखिए 3 से 4 दिन का जब आप देखेंगे तो एक ओपन लो कैंडिडेट है और अपना जो एक रेंज है उसके ऊपर ही सस्टेन कर रहा है। सो 2800 जो था एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा था और क्लोजिंग बेसिस पे भी मिला है। तो बिल्कुल जिनके पास पोजीशन है आप यहाँ पे बने रहिए, एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस की तरह 2700 को आप यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हैं। हमें लग रहा है कि आगे चल के ये 3200 तक भी यहाँ पे जा सकता है। जो दूसरा स्टॉक है वो रहेगा Alembic Pharma का। देखिए Alembic Pharma ने काफी अच्छा एक रनअप ऑलरेडी दे दिया है, लेकिन पिछले 4 से पा-, 5 सेशन आप देखेंगे तो एक कंसोलिडेशन है। तो हमें लग रहा है जैसे ही ये स्टॉक 1250 के ऊपर सस्टेन करेगा तो फ्रेश एक फ्लैग एंड पोल का यहाँ पे ब्रेकआउट आ सकता है। तो वेट कीजिए, जिनके पास ऑलरेडी होल्डिंग है यहाँ पे आप 1170 का एक स्टॉप लॉस मेंटेन करके रखें। अब जैसे ही अगर ये कोई फ्रेश पोजीशन बना रहा है 1250 के ऊपर तो 1360 का जो रहेगा वो यहाँ पे टारगेट रहेगा।
तो ये 1170 के स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पर होल्ड करने की सलाह Alembic Pharma. रियल एस्टेट में आज काफ़ी अच्छी तेजी दिख रही है। एक दो चुनिंदा शेयरों को छोड़ दे तो सभी stocks काफ़ी मजबूत नजर आ रहा है। गोदरेज प्रॉपर्टीज करीब पाँच परसेंट ऊपर है, ब्रिगेड में चार परसेंट की तेजी, प्रेस्टीज डीएलएफ में भी दो से तीन परसेंट की तेजी यहाँ पे दिख रही है। संतोष जी बताइए, इस, इस सेक्टर से कुछ पसंद आ रहा है आपको?
Yes, strongest counter Godrej property ही है। एक अच्छा करेक्शन देखा था हमने, स्टॉक अपने हंड्रेड डे मूविंग एवरेज को टेस्ट करने के बाद आज अच्छा बाउंस बैक दिखा रहा है। तो एटलीस्ट लग रहा है कि शायद यहाँ पर हमको एक तीन हजार अस्सी तक का मोमेंटम देखने को मिल सकता है, जो करीबन पचास दिन का मूविंग एवरेज है, उसके ऊपर निकलता है तो फिर बत्तीस सौ रुपए तक की भी रैली देखने को मिल सकती है। तो आज के लो के स्टॉप लॉस से आप गोदरेज प्रॉपर्टी में खरीदारी कर सकते हैं।
एक और सेक्टर।